ठंडी का मौसम आते ही अपने आपको स्वास और फिट रख पाना बड़ा चैलेंजिंग सा हो जाता है मौसम में होने वाले बदलाओं के साथ ही व्यक्ति के शरीर का मिजास भी बदन ले लगता है इस मौसम में इम्मिनिटी कमजोर होने लगती है जिसके चलते व्यक्ति बड़ी ही आसानी से फ्लू और इंफेक्शन का शिकार हो जाता है इसका रामत सर्दियों में खांसी, सर्दी, जुखां और बुखार जैसी समस्याओं का होना आम बात है इन बीमारियों से बचने के लिए लोग अलग-अलग तरह के पैत्रे अपनाते हैं लेकिन हम सर्दियों के मौसम में ऐसी गल्थियां कर देते हैं जिसका हमारी सेहत पर बुरा प्रभाव पड़ता है तो चलिए जानते हैं सर्दियों में कुछ गल्तियों के बारे में जो आपके लिए मुसीबत बन सकती है ऐसे में अधिकतर लोग जो गल्ती करते हैं उनमें पहली गल्ती है नहाने में गर्म पानी का इस्तमाल करना अधिकतर लोग ठंडिस से खुद को बचाने के लिए सर्दियों में गर्म पानी का इस्तमाल करती है आपको बताते हैं कि गर्म पानी से नहाना हमारी बॉडी और दिमाद दोनों को बुरी तरह से प्रभावित करता है इसका लावा कई बार लोग नहाने के लिए अधिक गर्म पानी का इस्तमाल करते हैं जिसके चलते इसकी इंसल्स डैमेज हो जाती है अत्यधी टाइट और अधिक गर्म कपले पहनना हम सब अपने आपको सर्दियों से बचाने के लिए गर्म कपलों का इस्तमाल करते हैं लेकिन कई बार ऐसा करना भी आपके शरीर के लिए नुकसान दायक हो जाता है दरसल सर्दी के मौसल में ज्यादा गर्म कपले पहनने से बॉडी ओवर हीटिंग का शिकार हो सकती है बॉडी के ओवर हीट होने पर इम्यून अपना काम नहीं कर पाता है जिसके चलते आपको कई दिक्कते महसूस हो सकती है कई बार अधिक और टाइट कपले पहनने के कारण व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत महसूस होती है और डाइजेशन में काफी समस्या महसूस हो सकती है अत्यधी कालस ठंडिस से डरकर लोग बाहर मिकलना बंद कर देते हैं ऐसा करना आपकी सेहत के लिए नुकसान दैक साबित हो सकता है ऐसा करने से आपको बजन बढ़ने की समस्या के साथ-साथ शरीर में विटामिन की कमी का सामना करना पड़ सकता है खान-पान में लापरवाही सर्दियों के महस्तर में अकसर लोग चाय और कौफी का अधिक मातरा में सेवन करते हैं इसके साथ-साथ लोग तली भुनी चीज़ों का सेवन करना भी बहुत पसंद करते हैं जो आपकी सेहत के लिए बहुत नुकसान दे साबित होती है इसलिए खान-पान का विशेज ख्याल रखना चाहें